काफ़ी लोगों के मन में ये डाउट है कि March 2022 में जो एग्ज़ाम होने वाले हैं उनमें उनका किस किस पेपर का एग्ज़ाम होगा। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इसी के ऊपर चर्चा करने वाले हैं कि आप ये कैसे चेक कर सकते हैं कि किस किस पेपर या प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम आपको March 2022 में देना है। तो सिंपली इसको चेक करने के लिए आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस टाइप से एक डैशबोर्ड दिखाई देगा एंड मिलेगा ऑप्शन कोर्सेस का, इसमें मिलेगा माई कोर्सेस का, इस पर क्लिक कर दीजिए। Then view detail, इस पर क्लिक कर दीजिए और आपके सामने इस टाइप से एक डैशबोर्ड दिखाई देगा जहां पे आपको सारे मॉड्यूल का जो स्टेटस है वो शो होगा कि आपने कौन-कौन से पेपर पास कर लिए हैं और कौन-कौन से पेपर बाकी हैं, आपका प्रोजेक्ट सबमिट है या फिर नहीं। एक बात और कि जो प्रोजेक्ट होता है उसमें आप लोगों को ग्रेड नहीं मिलता है, तो इसलिए आप लोग टेंशन ना लीजिएगा। अगर यहाँ पे शो हो रहा है प्रोजेक्ट सबमिटेड तो इसका मतलब यह है कि आपका प्रोजेक्ट सबमिट है, ग्रेड यहाँ पर नहीं मिलता है। ये ना सोचिएगा कि आपको यहाँ पर ग्रेड शो नहीं हो रहा है तो आपको दोबारा से सबमिट करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। अगर यहाँ पे शो कर रहा है प्रोजेक्ट सबमिटेड तो आपको प्रोजेक्ट के लिए अब कुछ भी नहीं करना है, दोबारा से सबमिट नहीं करना है। Then check करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर एक लिंक दिखाई देगा जनवरी 2022 करके, तो सिंपली आपको इसी लिंक पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो एग्ज़ाम की समरी है वो आपके सामने दिखाई शो हो जाएगी। तो जो पेपर और प्रैक्टिकल आपको यहाँ पर शो हो रहा है उसी के एग्ज़ाम आपके March 2022 में होंगे। हमने यहाँ पर जिस कैंडिडेट का ओपन किया है इनका पाइथन और प्रैक्टिकल इन दोनों के एग्ज़ाम होंगे March 2022 में। अगर आपने प्रैक्टिकल लॉक नहीं किया होगा तो यहाँ पर प्रैक्टिकल शो नहीं करेगा। तो कहने का मतलब ये है कि जो पेपर या प्रैक्टिकल आपको यहाँ पर शो हो रहे हैं उसी के एग्ज़ाम March 2022 में होंगे। एक तरीका चेक करने का और है कि आप लोगों को यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर दिख रहा होगा तो आप यहाँ पे क्लिक, then आपके सामने इस टाइप से एक फॉर्म ओपन होगा। तो यहाँ पर आप लोगों को जाना है फिफ्थ सेक्शन में एग्ज़ाम डिटेल। यहाँ पे आप लोगों को जो पेपर शो होंगे उसी के एग्ज़ाम March 2022 में होंगे। तो यहाँ पर इनका पाइथन और प्रैक्टिकल शो हो रहा है। एक बात और कि जो admit card हैं वो अलग आते हैं, थ्योरी पेपर का अलग आएगा और प्रैक्टिकल का अलग आएगा। जो admit Card है नॉर्मली एग्ज़ाम से 10 से 17 दिन पहले रिलीज़ कर दिए जाते हैं NIELIT की तरफ से। तो हम ये कह सकते हैं कि जो admit Card हैं वो आपके लगभग सात या आठ March से।
बारह मार्च के बीच में किसी भी टाइम रिलीज़ किए जा सकते हैं। जब जैसे ही admit Card आएंगे तो मैं आपको उसके बारे में अपडेट दे दूंगा। बट जो अभी का आपको फोकस मेन करना है वो करना है पेपर की तैयारी के लिए, ना कि admit Card को लेकर, क्योंकि admit Card तो आएगा ही आएगा। तो आप लोग admit Card को लेकर टेंशन ना लीजिए कि वो कब आएगा, वो तो जब आएगा तो मैं आपको बता ही दूंगा। बट अभी जो आपका मेन फोकस है वो होना चाहिए तैयारी के ऊपर। और मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर जो फ्री टेस्ट हैं वो प्रोवाइड कर दिए हैं, आप यहाँ पर क्लिक करके O Level के फ्री टेस्ट दे सकते हैं। वहीं मैंने आप लोगों के लिए बना दी प्लेलिस्ट M one, M two, M three, M four और प्रैक्टिकल की, जहां से आप लोग सारे वीडियोस लाइन बाय लाइन दे सकते हैं। तो सिंपली आप लोगों को आना है चैनल पे, मिलेगा ऑप्शन प्लेलिस्ट का, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे जो भी आपका पेपर है उसी प्लेलिस्ट को ओपन कर लीजिए और जो वीडियोस हैं आप लाइन बाय लाइन देख सकते हैं। और मैंने आप लोगों को यहीं पे जो प्रैक्टिकल है उसके बारे में सारी जानकारी दी है कि कैसे देना होता है, कैसे क्वेश्चन आते हैं, जो पिछले साल क्वेश्चन आ चुके हैं उनका सोल्यूशन भी, तो आप लोग यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं इन प्लेलिस्ट के थ्रू। तो आप लोगों को बेस्ट विशेष, जय हिंद, वंदे मातरम, थैंक यू फ्रेंड्स।